कि स्टैटिस्टिक्स चैप्टर 14 इसमें हम रिग्रेक्शन लाइन के बार में पढ़ेंगे रिक्रेक्शन लाइन वाइन एक्स एंड रिग्रेक्शन लाइन एक्स ऑन वाई रिक रिग्रेशन लाइन वाई ओन एक्स इसके बार में हम पहले बढ़ेंगे इसके लिए हम पहले जाने इनके फॉर्मॉला बगारा देखेंगे अब रिग्रेशन लाइन के लिए जो हमारे पास equation दिये होती है y cap is equal to a plus b x अब इसमें जो b है वो हमारे पास regression coefficient हम उसको कहते हैं regression coefficient को efficient और इसके लिए अब हमारे पास अगर हमने y cap निकालना है जो के y regression line y on x है इसके लिए हमें a की value चाहिए और b की value चाहिए होती है तो इसके लिए हमारे पास b के जाना वो तीन formula हैं हो कौन कौन सी हैं एक जो है वो b is equal to n summation x y minus summation x bracket summation y under root over bracket n summation x square minus n sorry yes summation x ka whole square or e bracket closed b is equal to n summation x y minus summation x summation y over n summation x square minus summation x ka whole square bracket closed इसके इलावा हमार पास जो फार्मूला है वो है b is equal to summation x y लें जी b summation x y minus x n x bar y bar x bar आपका पता है summation x over इसके जो n number of observations होंगे उनकी divide करने से आता है और ड्रैकेट स्मेशन x square minus n x bar का square जो कि आपने उपर ही निकाल लिए होगा इसके लावा तीसरा फार्मूला जो है वह हमारे पास b is equal to summation x minus x bar into y minus y bar over summation x minus x bar का whole square उसके बाद हमारे पास चोगता फार्मूला इसमें आ जाता है अगर उसने variance की value हमें दी हो b is equal to s x y over s x का whole square अच्छा ये सारी equations जो हमने बनाई हैं ये सारी क्या है y on x by on x by on x और ये भी by on x अब यहां जो s x y है इसको हम covariance कहते हैं क्या कहते हैं को variance covariance अब इसका फार्मूला हमारे पास क्या होता है इसका फार्मूला हमारे पास होता है s x y is equal to summation x y over n minus summation x over n into summation y over n एक फार्मूला हो गया इसका फार्मूला हमारे पास summation x minus x bar into y minus y bar over n इसका फार्मूला हमारे पास s x उसका फार्मूला भी देख लिए हैं आप लोग s x का square हमारे पास होता है यह दो फार्मूला है summation x minus x bar का whole square over n summation x square over n minus summation x over n का whole square पिछले जो भी फार्मूला हमने पड़े वो सारे जो हम रिग्रेशन लाइन वायो नेक्स थे अब हम कौन से पढ़ेंगा regression line x on y के फार्मूला मैं यह सारे फार्मूला लिख देता हूं फिर आप इसको इसमे फार्मूला मिस्स हो गया है जो कि एक वैलियू है हमारे पास वो होता है a is equal to summation x minus b summation y over n तो अब हम वापस आते हैं हमारे फार्मूला regression line x on y तो इस regression line x on y क्या होती है x gap is equal to a plus by अब यहां पे पहले हमने y on x लिखा था अब हम क्या लिखेंग एक्स on y and summation x y minus mission x mission y over bracket and summation y square minus summation y ka whole square इस तरह बाकी formulas convert कर लेंगे और अगर आपको किसी इसमी फार्मूले में अगर कोई मसला है तो आप पूछ सकते हैं comments में इसके लावा जब आ चप्टर नमबर 14 शुरू करने से पहले आपको ये formulas लाजमी तोर पर आने चाहिए क्योंकि अगर ये formula आपको अच्छे आते होंगे तो फिर आपको लिए स्वाल करते हुए असानी होगी आपको बार बार पीछे से देखना नहीं बढ़ेगा तो कोशिच ये करें कि सारे formula को आप कम मज़ कम 20 30 या 50 दफा जरूर प्रैक्टिस करें रिटिन में आगे जो नेक्स्ट लेक्चर है उसमें हम अपनी इंशाल्ला 14.1 एक्साइच शुरू करेंगे करेंगे